जिस कदली व्रक्ष में व्रक्ष में फर नहीं आता है उसी कदली व्रक्ष को हम यहां से ले आते हैं लेकिन मा की किरपा जिसके पर होती है तो वहीं से व्रक्ष जाता है कदली व्रक्ष की पूजा का जो सुवसर है हमें प्राप्त हुआ है हमारे परिवार वालों को उत्राखन की आराद्य माननन्दा सुननन्दा का आज 121 शुपारम है नेनिताल के सांस्कृतिक संस्था श्री राम से इवक सभा द्वारा आयोजित नन्दा दीवी महुत सब बड़े ही धुमधाम से मनाया जा रहा है आज हम मौजूद है चंद्रवती कॉलोनी पीली कोठी ब जो कि केले का पेड़ होता है जिसका इस्तेमाल माननन्द सुननिंदा की बरतीमा बनाने के लिए जैए जिसके बाद्या पूजा अर्चना कर यहां से नेरी-ल्टाल के ओर रवाना होंगे तो आए चले बात करते हैं यहां लोगों से कि किस तरीके से कद्ली विख्ष को पू प्रणाद करता हूं और एकसों वर्स हमारा नंदा देव महुत्सों कहने निताल में इसका चाहन हम इसलिए करते हैं कई जगें करते हैं सबसे पहले हमने तीन-चार जगें चाहन किया लेकिन मागी किरबा जिसके उपर होती है तो वहीं से व्रक्ष जाता है और इन कदली रक् करेंगे तो इसमें देवी का वो पूरा भरा जागा तो इसकी वी कल पूझा होगी यहाँ पर इसके बाद यह कदली रक्ष को हम कल Mizra update drug-12 बजे नेदके रस्तां करेंगे वह पर इसमें पूरे सहर में इसका नगर्ब्रमन होता है पूरेद良ी रस्ताय होगा इसमें कई हजा उसके बाद इसको मूर्तिनिमाड़ सुरू जाता है 22 तारीकों मूर्तिनिमाड़ का कारीच सुरू होगा और 23 को हमारी अस्च्छे भेजिन होगी जो ब्रह्म मूर्थे में हमारे चार बजे मागी कपाट खोल दियाते हैं सभी दर्सन वालों के दर्सन आर्थियों के लिए और कम से हम इसमें 40 या 50 यार वहाँ पर दर्सन आर्थियों आपर उसे दर्सन करता है पड़े यह हमारा 27 सारी तरह पर कारेगे होगा नो मी के दिन वहाँ पर विसाल भंड़ना रहा हुटा है हमारे नीधाल में बहुत घेश में हमारे ए और उसके बाद उसके अग्ले दिन हमारा चुन्दर ऌंब कर cetera है चाहा बतुक औल लोनी जी जो यहाँ पर है इनके अंकर ब्रक्सि जा रहा है इनको सभागी प्राप्त हो यद मेरी में और जो जिस और कि से यंदे मीरत को चेन करते हैं हम दो मेने पहले इसके टरने आते हैं चीह है अगर कि यहां तो फिर हम उसक्तों को नहीं लिया जो तो इसमें फांस देखके गया तो थीन तेसे थे मिन तेख नहीं था मतलग फल नहीं अए हुए थे तो दो हब यह फेल से फ्रक्षा में फल नहीं आए हुआ तो उसी किसे मूर्थिकल निमान के जाता है यह यह हर जो यह आयोजन है मेरे जेड इठानी के घर में हो रहा है और यह कदली व्रक्ष की पूजा का जो यह सुवसर है हमें प्राप्त हुआ है हमारे परिवार वालों को तो इसके लिए हम बहुत बहुत भगवान के शुक्र गुजार है कि ऐसा सुवसर हमें भगवान ने करने का मो तो इससे खुशी की बात कुछ होई नीच सकते तो इसमें मातारानी की बड़ी क्रपा है और हम मतलब नहीं आने वाले भी आ गए है बैंगलोर से मेरी बहु आ गई ज़र से मेरी पती जी आ गई बेटे आ गए तो इतना खुशी का माहौल मातारानीन हमें दिया है इसके लिए मादा धन्नेनन्ता सुनन्दा देवी का एक महस्यश्य वैज़ाघ्या तो बारा साल में होती यह भाधरपत की अस्थुमी को पूजी जाती है मानन्दा सुनन्दा जिसका पंचमीं की दिन जो कदली ब्रुख्से है इसलिजा कि इसमें मूर्ती का निर्मान किया जाता है और आपका जो सुब दिन होता है जैसे दसमी की दिन या जो भी इसमें जो बार जो होता है जैसे हमारे यहां क्या है कि जो बेटी बहु होती है उसको हर एक किसी बार को घर से विदा नहीं करते उसके लिए कुछ बार सुनिश्चित है तो उनी बार में उनको विदा किया जाता है इस्तापना करने के उपरान। कदली विक्ष को आज यहाँ पर लाया गया है जिसको लेकि लोगों के मन में काफी उत्सार है और कदली विक्ष को लेकर लोग भक्तिजन, नैनिताल की और रवाना होंगे जिसके बाद कदली विक्ष से ही माननन्दा सुनन्दा की प्रतीमा बनाई जाएगी। News Today Network से खुशी लहुनी।